Everyone, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन, ताकि आप अपनी लाइफ में बहुत अच्छा कुछ कर सको बच्चों। सो let's start. आज हम एक नया Cell ऑर्गेनेल पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है ribosomes. हम लोगों ने लास्ट क्लास में क्लोरोप्लास्ट के बारे में पढ़ा था। I know कि उसका ncert पार्ट बचा हुआ है, पर पहले मैंने राइबोसोम कंप्लीट करा दूं, फिर दोनों का ncert पार्ट एक साथ पढ़ाऊंगी। So let's start with the ribosome. Ribosome क्या है? राइबोसोम हम लोगों ने सारे Cell ऑर्गेनेल पढ़ लिए, अब हमारा सिर्फ साइटोस्केलेटन न्यूक्लियस बाकी है। राइबोसोम देखते हैं क्या है। ये बहुत ही स्मॉलेस्ट Cell ऑर्गेनेल होता है, सबसे स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा पर सबसे खोटा। राइबोसोम जो होता है ये आरएनए और प्रोटीन से बनता है। राइबोसोम न्यूक्लियोलस के अंदर बनते हैं। What is the nucleolus? Nucleolus nucleus के अंदर पाया जाने वाला एक राउंड स्ट्रक्चर होता है जिसके अंदर राइबोसोम का फॉर्मेशन होता है। ये आरएनए और प्रोटीन को असेंबल करते हैं और फिर एक राइबोसोमल आरआरएनए, एक राइबोसोमल आरएनए होता है और प्रोटीन मिलते हैं और ribosomes का फॉर्मेशन होता है। इसके बारे में हम आगे अभी बात करने वाले हैं, पर इससे पहले हम राइबोसोम की कुछ डिस्कवरी के बारे में पढ़ ले। सो आ जाओ मेरे साथ। राइबोसोम को सबसे पहले डिस्कवर किया है पैलिडे ने इन 1953। बहुत ही आ, मतलब अभी अभी की डिस्कवरी है, अभी तो अपन 2021 में है, पर अभी मतलब बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं। तो 1953 में इसको डिस्कवर किया गया था। ये बनते हैं आरएनए और प्रोटीन से। आरएनए, ठीक है, मैं बहुत ज़्यादा आरएनए में नहीं घुसूंगी, मैं बस थोड़ा सा बता देती हूँ। देखिए, आरएनए और डीएनए में अंतर होता है सिर्फ और सिर्फ एक ऑक्सीजन का। एक ऑक्सीजन ज़्यादा होता है आरएनए में और डीएनए में एक ऑक्सीजन कम होता है, इसीलिए डीऑक्सी राइबोस शुगर होती है। शुगर में एक ऑक्सीजन कम होता है, इसलिए इसको डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं, इसको राइबोन्यूक्लिक एसिड कहते हैं। So there is a difference between DNA and RNA in only one oxygen. RNA के पास उस शुगर में एक ज़्यादा ऑक्सीजन है और डीएनए के पास लेस ऑक्सीजन है, ठीक है। तो आरएनए जो होता है बेसिकली तीन प्रकार का हो सकता है। एक होता है आरआरएनए, ठीक है, एक होता है एमआरएनए, ठीक है, और एक होता है टीआरएनए। हालांकि ये चीज़ें अभी आपको जानने की जरूरत नहीं है, पर ठीक है, अब आ गए हो तो देख लो। तो आरएनए बेसिकली तीन प्रकार का होता है। आरआरएनए, राइबोसोमल आरएनए, राइबोसोम को बनाने के लिए जिस आरएनए का इस्तेमाल हम लोग करते हैं बच्चों, वो होता है आरआरएनए। आई बात समझ में? आरआरएनए जो होता है ये ribosomes के बीच में पाया जाता है और आरएनए और प्रोटीन्स जो होते हैं ये ये आपके न्यूक्लियोलस के अंदर बनते हैं। Nucleolus is the structure found inside the nucleus. Please always remember this. अगर आपको ये याद नहीं रहता है तो बार बार लेक्चर रिवाइंड कर करके देखो बेटा, ठीक है। नाउ दूसरा जो आरएनए होता है राइबोसोमल आरएनए होता है, आरआरएनए, मैसेंजर आरएनए होता है जो कि प्रोटीन बनाने में मदद करता है, और टीआरएनए जो ये भी प्रोटीन बनाने में मदद करवाता है, ये अमाइनो एसिड को पकड़ पकड़ के लाता है, चल चल मेरी जगह पे चल जल्दी से। तो टीआरएनए अमाइनो एसिड को पकड़ता है, लाता है, एमआरएनए अमाइनो एसिड को जोड़ता है, और राइबोसोम के अंदर जो आरएनए होता है उसे कहते हैं आरआरएनए। तो टेंशन नहीं लेना, अभी इसके बारे में हम लोग डिटेल से 12th class में आपने पढ़ना है।
सो, कुल मिला के जानने वाली बात क्या है? जानने वाली बात यह है कि जो ribosomes होते हैं वो बने होते हैं आरआरएनए और प्रोटीन से। राइबोसोम कहाँ बनते हैं? न्यूक्लियोलस के अंदर बनते हैं। न्यूक्लियोलस के अंदर आरआरएनए और प्रोटीन असेंबल होता है और राइबोसोम का फॉर्मेशन होता है। Then it will move into the cytoplasm, it will move into the endoplasmic reticulum. Nucleolus के ऊपर, न्यूक्लियस के ऊपर छेद होते हैं, उस छेद से ribosomes बाहर हो जाते हैं, ठीक है। सो ये राइबोसोम है। राइबोसोम जो होता है आ, ये स्ट्रक्चर ऐसा दिखाई देता है। देखोगे अगर आप तो राइबोसोम का जो इसके पास दो सब यूनिट होती है, ये होता है एक सब यूनिट और ये होती है दूसरी सब यूनिट, ठीक है। सो ये क्या हो गई आपकी लार्ज सब यूनिट। अगर आप इसको देखें तो ये आपको कैसी दिखाई दे रही है? डोम शेप की। कैसी दिखाई दे रही है? डोम शेप की। और अगर आप इसको देखें ये वाला, ठीक, तो ये आपको दिखाई दे रहा है कैप शेप का, ठीक है। तो कुल मिला के हमारे पास दो सब यूनिट है, एक है लार्ज सब यूनिट, एक है स्मॉल सब यूनिट। तो राइबोसोम की दो सब यूनिट होती हैं जो कि असेंबल होती हैं साथ में, और इनके बीच में एमआरएनए होगा अगर प्रोटीन सिंथेसिस होना है तो, और अगर नहीं होना है तो नहीं होगा, ठीक है। चलो अब आगे पढ़ते हैं हम लोग। देखिए ओके, स्ट्रक्चर देखते हैं हम लोग। राइबोसोम की दो सब यूनिट हम लोगों ने देखी, ठीक है। एक हमने लार्ज सब यूनिट देखी, एक हमने स्मॉल सब यूनिट देखी। आपको पता है कि ये जो दोनों सब यूनिट रहती हैं, ध्यान से देखो, ये जो दोनों सब यूनिट रहती हैं ये पहले अलग अलग रहती हैं। आई बात समझ में? ये जो दोनों सब यूनिट आपको राइबोसोम की दिख रही है ना मेरे लल्ला, ये दोनों पहले अलग अलग रहती हैं, फिर बाद में असेंबल होती हैं, ठीक है। असेंबल होने के लिए हमें बहुत ज़्यादा जिस चीज़ का ध्यान रखना है सेल में वो है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ द मैग्नीशियम, ठीक है। यहाँ पे मैं पूरा ही लिख देती हूँ, देखिए असेंबली, या ऐसे लिख, क्या लिख दे अपन लोग, हाँ असेंबली लिख देते हैं, असेंबली, ठीक है, of ribosomal unit, assembly of ribosomal units depends on, depends on the concentration, concentration of the ribosome, concentration of the rib, oh sorry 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 concentration of the magnesium ion. समझ में आई बात? ध्यान से देखो, ये दोनों सब यूनिट जो होती हैं जब ये बन जाती हैं तो किससे बनी? आरएनए और प्रोटीन से ही बनी। तो ये जो दोनों जब यूनिट बन जाती हैं तो ये असेंबल होती हैं, पर असेंबल होने के लिए हमें जिस चीज़ की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है आपकी सेल में, आपके न्यूक्लियस के अंदर, वो होता है मैग्नीशियम आयन।
अगर मैग्नीशियम आयन आपके सेल में कम होने लगेगा तो आपकी जो जुड़ी हुई राइबोसोम की यूनिट है वो भी अलग-अलग हो जाएंगी। और फिर से जब आप, अ, अ, सेल के अंदर मैग्नीशियम का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा दोगे तो फिर से आके जुड़ने लगेंगी। So the assembly of the units is totally dependent on what? Magnesium ion. If the magnesium ion is less, it will broken down, it will fall apart, दूर दूर चले जाएंगे, ठीक है, ठीक है, तू उधर रह मैं इधर रहूं क्योंकि हमारे बीच में हमारा प्यार नहीं है, प्यार बीच में आ जाएगा तो दोनों यूनिट पास हो जाएंगे, ठीक है। चलो स्ट्रक्चर देख रहे हैं हम लोग। सो राइबोसोम के पास कितनी सब यूनिट है बच्चों? राइबोसोम के पास दो सब यूनिट होती है, एक होती है लार्ज सब यूनिट, एक होती है स्मॉल सब यूनिट, ठीक है। लार्ज सब यूनिट अभी मैंने आपको बताया किस शेप की होती है, डोम शेप की, जबकि स्मॉल कैसी होती है, स्मॉल ये कैप, स्मॉल कैसी होती है, कैप जैसी होती है, ठीक है। Now during the protein synthesis the ribosome form a chain on a common messenger RNA and form the polyribosome and the polysomes, ठीक। अब आप समझना मेरी बात को जो मैं बोल रही हूं। देखो, अगर हमें प्रोटीन सिंथेसिस करना है, अगर हमें प्रोटीन सिंथेसिस करना है तो ये हो गया आपका एमआरएनए, ठीक है। ये अगर आपने प्रोटीन सिंथेसिस करना है तो ये क्या हो गया आपका एमआरएनए, ठीक है। ये किससे बनता है एमआरएनए? एमआरएनए तो बेटा बनता है डीएनए से, ठीक है। अब हमने क्या बनाना है, हमने बनाना है प्रोटीन। तो एक राइबोसोम ये जुड़ गया, एक राइबोसोम ये भी जुड़ गया, एक राइबोसोम ये भी जुड़ गया, एक राइबोसोम ये भी जुड़ गया, ये एक राइबोसोम ये भी जुड़ गया, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कह सकते हैं? इस स्ट्रक्चर को हम कह सकते हैं पॉलीसोम। इस स्ट्रक्चर को हम क्या कह सकते हैं? पॉलीसोम, ठीक है, या पॉलीराइबोसोम, कुछ भी कह सकते हैं। तो ये हो गया एमआरएनए, ये क्या हो गई आपकी एमआरएनए जिसमें एक राइबोसोम जुड़ा। अब एक राइबोसोम जो है वो एक प्रोटीन की चेन बना रहा है, एक राइबोसोम एक प्रोटीन की चेन बना रहा है, दूसरा राइबोसोम जो है वो दूसरे प्रोटीन की चेन बना रहा है, तीसरा जो राइबोसोम है वो तीसरे प्रोटीन की चेन बना रहा है, और चौथा जो राइबोसोम है वो चौथे प्रोटीन की चेन बना रहा है। इस प्रकार से पांचवा जो राइबोसोम है वो पांचवें प्रोटीन की चेन बना रहा है। तो आप क्या देख रहे हैं कि एक ही एमआरएनए में we can make so many proteins, ठीक है। तो मैडम ऐसे तो हम एक ही एमआरएनए में सब जोड़ते जाएं, नो, हम ऐसा नहीं कर सकते। जब ये राइबोसोम टर्मिनेशन कोडॉन पे आएंगे या टर्मिनेशन के पास एक कोडॉन होता है, हालांकि मैं डिटेल से नहीं बताऊंगी ये, तो यहाँ पर ये सारे राइबोसोम जो है अलग हो जाएंगे और असेंबली टूट जाएगी। फिर से समझो, एमआरएनए से राइबोसोम जुड़ते हैं और प्रोटीन का सिंथेसिस होता है, लेटर ऑन अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। एमआरएनए से राइबोसोम जुड़ते हैं और प्रोटीन का सिंथेसिस शुरू होता है। अब ये राइबोसोम आगे बढ़ते जा रहे हैं और प्रोटीन की चेन भी ऊपर बढ़ती जा रही है।
एक समय ऐसा आएगा कि ये लोग एमआरएनए के अंत पे आ जाएंगे और राइबोसोम बाहर हो जाएगा। राइबोसोम बाहर हो जाएगा, ये राइबोसोम यहाँ से बाहर हो जाएगा, ये राइबोसोम भी यहाँ के बाहर हो जाएगा, सारे राइबोसोम टर्मिनेशन पे आकर बाहर होते जाएंगे और इनकी असेंबली टूटती जाएगी और प्रोटीन हमने साइटोप्लाज्म में रिलीज कर दिया है या जिसको भी चाहिए उसको दे दिया है सेल के पार्ट को, ठीक है। तो कुल मिला के हम एक ही एमआरएनए से बहुत सारे भी प्रोटीन बना सकते हैं और एक प्रोटीन भी बना सकते हैं, डिपेंड करता है कि हमारे पास कितने ribosomes हैं। अगर एक एमआरएनए पे एक ही राइबोसोम है जैसे कि वो है, तो हम एक ही प्रकार का प्रोटीन बना सकते हैं, ठीक है। चलो इतनी बात आपको क्लियर हो गई, आगे बढ़े, ये समझ गए ना। अब हम लोगों ने ये कई बार डिस्कस किया है, कई बार, कि we have two types of cell. बच्चों हमारे पास दो प्रकार की सेल है, एक है प्रोकैरियोटिक सेल और एक है यूकैरियोटिक सेल। प्रोकैरियोटिक सेल में कौन सा राइबोसोम होता है? सेवेंटी एस राइबोसोम। कौन सा राइबोसोम होता है? सेवेंटी एस राइबोसोम। जबकि यूकैरियोटिक सेल में कौन सा राइबोसोम होता है? Eighty S ribosome. ये एस क्या है? What is the means of S? S का दूसरा नाम होता है स्वेडबर्ग यूनिट। एस का दूसरा नाम क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों? स्वेडबर्ग यूनिट। क्लियर हो गई बात कि आपके सेवेंटी एस राइबोसोम किसके पास है? कितने बार बता चुकी हूं, बहुत बार। सेवेंटी एस राइबोसोम किनके पास है? प्रोकैरियोट्स के पास। एट्टी एस राइबोसोम किसके पास है? यूकैरियोट्स के पास, ठीक है, ओके। प्रोकैरियोट ribosomes जो होते हैं ये सिंपल टाइप, सिंपल क्या, थोड़े हल्के होते हैं ना, छोटी सी सेल है तो उसके पास छोटा सा राइबोसोम होगा। अब छोटी सी सेल है तो छोटा सा राइबोसोम है, बड़ी सी सेल है, मोटी सी सेल है, तगड़ी सी सेल है तो बड़ा सा राइबोसोम है, सीधी सी बात है। अब what is the means of S? S जो होता है, S what? S represent the sedimentation coefficient, ठीक है। S represents what? Sedimentation coefficient. अब आप मेरी बात को ध्यान समझना, मुझे एक बहुत बड़े ट्यूब में भर दिया गया, ठीक है, फिर मुझे एक मशीन में घुसेड़ दिया गया और मुझे बोला गया एक मिनट में इनको एक लाख बार घुमाओ। अगर मुझे एक लाख बार घुमाएंगे तो मेरे बॉडी के परखच्चे अलग हो जाएंगे। तो जो बॉडी का पार्ट सबसे भारी होगा वो नीचे सेटल होगा, जो हल्का होगा वो ऊपर सेटल होगा, जो सबसे हल्का होगा वो सबसे ऊपर आएगा। मेरी बात समझे आप? अगर मुझे, और मुझे इतनी बड़ी ट्यूब भी डिजाइन करना बहुत डिफिकल्ट है, पर let it be, अगर मुझे एक ट्यूब में घुसेड़ दिया आपने और एक मिनट में एक लाख बार घुमाया आपने तो क्या होगा? तो मेरे बॉडी के पार्ट अलग-अलग हो जाएंगे। तो जो सबसे भारी होगा, मेरा पेट वाला पार्ट, मेरे कमर वाला पार्ट, तो वो सबसे नीचे आ जाएगा, हाथ पैर हल्के हल्के हैं तो ऊपर आ जाएंगे। तो it is called as centrifugation. It is called as centrifugation. Look at this machine. अगर आप इस मशीन को देखें तो ट्यूब के अंदर हमने प्रोटीन को भर दिया है, ribosomes को भर दिया मान लो। अब घुमाया इनको, बहुत तेज घुमाया, बहुत तेज घुमाया, बहुत तेज घुमाया। घुमाने के बाद जब हमने देखा तो हमने देखा कि जो फ्रैगमेंट्स हैं, नेकेड आई से भले ही ना दिखें, पर फ्रेगमेंट्स अगर हम देखेंगे तो जो भारी होगा, जो फ्रैगमेंट सबसे भारी होगा वो सबसे नीचे सेटल होगा और जो सबसे हल्का होगा वो ऊपर होगा। ये तो सीधी सी बात है ना बेटा। It is called as sedimentation.
What it called as, इसको क्या कहते हैं हम लोग? इसको हम लोग सेडिमेंटेशन कहते हैं या सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट कहते हैं। इसे हम एस को हम सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट ही कहते हैं, एस मतलब सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट। इसे हम स्वेडबर्ग यूनिट भी कहते हैं, जो कि मेजर करता है density and the size of ribosome. अगर सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट ज्यादा है मतलब राइबोसोम मोटा तगड़ा सा है, सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट कम है मतलब राइबोसोम हल्का सा है। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग, कोई दिक्कत? चलो लुक एट दिस डायग्राम। ये सुक्रोज का सोल्यूशन है, ठीक है। उसके बाद सुक्रोज के सोल्यूशन में हमने प्रोटीन डाला, फिर उसके बाद हम लोगों ने प्रोटीन ribosomes प्रोटीन डाले, प्रोटीन डाले, ribosomes डाले, राइबोसोम बोलते हैं, ठीक है। चलो, तो इसके अंदर हमने ribosomes डाले, ठीक है। उसके बाद हमने इसको सेंट्रीफ्यूगेशन किया, ध, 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 ठीक है। सेंट्रीफ्यूगेशन किया तो हम लोगों ने देखा कि हमारा जो राइबोसोम है वो तीन पार्ट में डिवाइड हुआ। सबसे पहले 23S, सबसे ज़्यादा जो सबसे भारी था वो सबसे नीचे आया 23, मतलब राइबोसोम को तोड़ा तो हमने तीन यूनिट्स निकली। हमने यूकैरियोटिक राइबोसोम को जब तोड़ा तो तीन यूनिट्स निकली, पहला था 23S, फिर था 16S, फिर था 5S, ठीक है। तोड़ा पर खच्चे उड़ाए तो सबसे भारी कौन सा होगा, 23S, फिर कौन सा होगा 16S, फिर कौन सा होगा 5S। तो जो सबसे हल्का होता है वो सबसे ऊपर होता है। नाउ अब आप देखिए ध्यान से, देखो अब हमको ये पता है कि जो राइबोसोम होता है वो किससे बना होता है। जो राइबोसोम होता है वो आरएनए और प्रोटीन से बना होता है। पर राइबोसोम में मैक्सिमम ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन किसका है, आरएनए का। कम कॉन्सेंट्रेशन किसका, प्रोटीन का। कब कहाँ बनेंगे, न्यूक्लियोलस में, ठीक है। सो सेवेंटी एस के भी दो सब यूनिट्स हैं, एक है थर्टी एस, एक है फिफ्टी एस, एक है थर्टी एस, एक है फिफ्टी एस, ठीक है। और एटी एस के भी दो यूनिट्स हैं, एक है फोर्टी एस, एक है सिक्सटी एस, ठीक है। Okay, done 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 done, ठीक है। आप एटी एस में क्या देख रहे हो कि एटी एस में प्रोटीन ज्यादा है और आरएनए कम है, ये चीज याद रखना है आपको, ठीक है। ना आगे बढ़े हम लोग, लुक एट दिस, देखिए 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 देखिए, वो प्रोकैरियोटिक था, ठीक है, वो सिक्सटीन एस था, वो पहले मैंने यूकैरियोटिक बोला था, वो प्रोकैरियोटिक है, ठीक है। मैं ये देखो नाउ, तो हम लोगों ने क्या देखा कि प्रोकैरियोटिक जो सेल होती है उनके पास कौन सा राइबोसोम होता है, सेवेंटी एस। जो यूकैरियोटिक सेल होती है उनके पास कौन सा राइबोसोम होता है, एट्टी एस, ठीक है। अब देखो आप ध्यान से देखो, सेवेंटी एस राइबोसोम जो है वो दो सब यूनिट से बना है, लार्ज sub unit and small sub unit. Seventy S ribosome में एस मतलब सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट, स्वेडबर्ग यूनिट, तो राइबोसोम की जो ऊपर वाली यूनिट है it is called as large sub unit बेटा। तो लार्ज सब यूनिट कितनी हो गई, फिफ्टी है। जोड़ना नहीं है कि जोड़ते फिर मैडम पचास और तीस तो अस्सी होता है, ये तो सत्तर ही है। अरे ठीक है यार, इनकी कैलकुलेशन है। सो लार्ज सब यूनिट को हम क्या कहते हैं, फिफ्टी एस, और स्मॉल सब यूनिट को हम क्या कहते हैं, थर्टी एस। अगर हम इनको चर्न करते हैं तो फिफ्टी एस दो भागों में टूटता है, एक है फाइव एस, एक है twenty three S. Twenty three S सबसे नीचे सेटल होगा, फिर होगा स्मॉल सब यूनिट जिसके अंदर सिक्सटीन एस आर एन ए है वो सेटल होगा बीच में, और उसके बाद फाइव एस आर एन ए सबसे ऊपर। डन।
ऐसे ही इनको अगर आप फ्रेगमेंट करें तो सबसे ऊ-, सबसे नीचे कौन सेटल होगा, ट्वेंटी एस आर एन ए, उसके बाद कौन सेटल होगा, एटीन एस आर एन ए, फिर कौन सेटल होगा, five point S R N A, फिर कौन सेटल होगा, five S R N A. It means to say that there are different types of R N A present into the ribosomes, ठीक है। Okay, so the R N A which is so much heavy वो हमेशा नीचे सेटल होगा, और जो आर एन ए थोड़ा सा क्या होगा, हल्का होगा, वो ऊपर की ओर सेटल होगा, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादा आरएनए प्रेजेंट होता ही, ठीक है। So this is the forty S and sixty S, large sub unit eighty S जो कि यूकैरियोटिक राइबोसोम है उसमें लार्ज सब यूनिट होती है सिक्सटी और स्मॉल होती है फोर्टी। ये सब जो आरएनए है ना, <clears throat> देखो क्या है, मैंने बोला कि जो राइबोसोम होता है वो राइबोसोमल आरएनए से बनता है, but there are different types of ribosomal RNA present into the ribosomes. Like if you looking, uh, what is the difference between large and small subunit? Only in the size? No, in the type of RNA. तुमको क्या लगता है कि लार्ज और स्मॉल में सिर्फ साइज का अंतर है? नो, लार्ज और स्मॉल में अंतर है द टाइप ऑफ आरएनए जो उसमें पाया जा रहा है। यूकैरियोटिक राइबोसोम में स्मॉल सब यूनिट में एटीन एस आरएनए है, जबकि प्रोकैरियोटिक में सिक्सटीन एस आरएनए होता है। ये चीज याद रखना है आपको। नाउ अब मैं आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो समझाने वाली हूँ। देखो क्या है, ribosomes जो होता है इसे हम protein factory of the cell कहते हैं। ये चीज हमेशा याद रखना है कि राइबोसोम को हम protein factory of the cell कहते हैं। मैं अगर आपको एक छोटा सा डायग्राम ड्रॉ, हालांकि मैंने पहले भी आपको ये चीजें सिखाई थी तो मेरे ख्याल से नहीं जरूरत पड़नी चाहिए। बच्चों अब हम राइबोसोम के कुछ चीजों के बारे में पढ़ने वाले हैं, मतलब we are talking about the protein synthesis. Little bit हम पढ़ेंगे, बहुत ज्यादा नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में आपको ये चीज बिल्कुल डिटेल से पढ़नी है, तो टेंशन नहीं लेना है। आह, चलो तो मैं आपके लिए बना रही हूँ एक डायग्राम। हालांकि इतने डिटेल की मैं बार-बार कह रही हूँ जरूरत नहीं है, पर ठीक है, बेसिक सीख लोगे तो फायदे में रहोगे हमेशा जीवन में। अच्छा, कुछ चीजें मैं आपको और क्लियर कर दूं। देखिए क्या होता है, न्यूक्लियोलस में मैंने आपको बताया राइबोसोम बनता है, ये तो अपन सीख गए। एक्चुअली न्यूक्लियोलस में क्या होता है कि सब यूनिट्स बनती हैं, लार्ज सब यूनिट बनती हैं, स्मॉल सब यूनिट बनती हैं। उसके बाद ये जो सब यूनिट्स रहती हैं, तो कुल मिला के राइबोसोम का जो पार्ट्स हैं वो न्यूक्लियोलस में ही सिंथेसाइज होते हैं। और अगर आपसे नीट में ये सवाल पूछा जाए कि राइबोसोम कहाँ बनते हैं तो आपको न्यूक्लियोलस ही टिक करना है। तो न्यूक्लियोलस में जो, अ, सब यूनिट्स होती हैं, लार्ज सब यूनिट, स्मॉल सब यूनिट, आरएनए, उनका ये सब कुछ बन जाता है, ठीक है। आपको भी पता है कि उसमें भी प्रोटीन्स चाहिए होते हैं ribosomes को भी बनाने के लिए। तो जितने भी आरएनए प्रोटीन्स जरूरत होते हैं ribosomes को बनाने के लिए वो न्यूक्लियोलस में ही बनते हैं। न्यूक्लियोलस में सिंथेसाइज होकर वो न्यूक्लियोप्लाज्म में आते हैं, मतलब न्यूक्लियस से निकल, न्यूक्लियोलस से निकल के न्यूक्लियस में आए, वहां पर, वहां से निकल कर फिर वो साइटोप्लाज्म में आते हैं और फिर असेंबल होते हैं। तो कुल मिला के सिंथेसिस न्यूक्लियोलस में ही होती है और उसके बाद वो न्यूक्लियस से बाहर निकल, न्यूक्लियोलस से न्यूक्लियस, न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म से निकलकर अब उन्हें जहां जाना है वो वहां जाए, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में रहना है तो वहां जाके असेंबल होंगे, और अगर साइटोप्लाज्म में रहना है तो वहां जाके असेंबल होंगे। ठीक है, आई बात समझ में। पर असेंबल कब होते हैं? जब आपके पास मैग्नीशियम का कॉन्सेंट्रेशन अच्छा खासा हो, और असेंबली तब होती है जब हमें कोई प्रोटीन का सिंथेसिस करना है। तो हम लोग मान लीजिए एक प्रोटीन को सिंथेसाइज करना चाह रहे हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या हुई, यहाँ पर हुआ, थोड़ा सा बीच में बना देती हूं मैं, तो यहाँ पर हुआ ये कि यहाँ पर लार्ज सब यूनिट आई, ठीक है, यहाँ पर लार्ज सब यूनिट आई और यहाँ पर स्मॉल सब यूनिट आई, ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा जी भी हो गया क्यों, तो यहाँ पर लार्ज सब यूनिट आई और यहाँ पर स्मॉल सब यूनिट आई, और दोनों जो सब यूनिट है वो क्या हो गई, असेंबल हो गई। ठीक है, आई बात समझ में, दोनों जो सब यूनिट है वो असेंबल हो गई। ठीक है, नाउ अब ये जो दोनों, दोनों यूनिट है इनके बीच में क्या आएगा बेटा, अब न्यूक्लियस से क्या आ रहा है हमारे पास, न्यूक्लियस से हमारे पास क्या आ रहा है, एमआरएनए। ठीक है, ओके, यहाँ पे न्यूक्लियस भी छोटा सा बना देती हूं मैं। तो यहाँ से न्यूक्लियस से क्या आ रहा है, एमआरएनए। बिल्कुल ध्यान से समझना, समझना, न्यूक्लियस से हमारे पास क्या आ रहा है, एमआरएनए। ठीक है, ओके, मैसेंजर आरएनए। न्यूक्लियस में क्या होता है, DNA. The DNA will convert into the mRNA. जानना नहीं है कैसे बनेगा क्योंकि प्रोसेस हम 12th क्लास में पढ़ेंगे। तो डीएनए से हमने क्या बनाया, mRNA. mRNA is the single stranded, DNA से ही एमआरएनए बनता है, इसको आप मैसेंजर आरएनए कहते हैं। How many types of RNA we have? We have three types of RNA, tRNA, rRNA, mRNA. Ribosome को बनाने वाला आरएनए, आरआरएनए, मैसेंजर आरएनए, प्रोटीन को बनाने वाला टीआरएनए। अभी हम 10 मिनट में फंक्शन सीखेंगे। ठीक है, अब ये जो एमआरएनए है वो यहां पर आकर अटैच हो गया। आई बात समझ में? एमआरएनए जो है वो यहां पर आकर अटैच हो गया। डन, इतनी बात आपको क्लियर हो गई। नाउ अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना मेरे बच्चों, क्या बोल रही हूं मैं, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा काम। एक ही कलर दिखेगा, दूसरा कलर लेती हूं मैं, कौन सा कलर लूं, पिंक ले लेती हूँ। ठीक है, so we have two type of another RNA, we have another two types of RNA. ये होते हैं ट्रांसफर आरएनए। ठीक है, ये देखो यहाँ पर लार्ज सब यूनिट के पास हमारे पास दो और प्रकार के आरएनए होते हैं। ये दो प्रकार के आरएनए कहलाते हैं ट्रांसफर आरएनए। क्या कहलाते हैं ये? टीआरएनए। टीआरएनए, टीआरएनए मतलब ट्रांसफर आरएनए। आई बात समझ में? कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है? ठीक है, अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना जो मैं कह रही हूं। ठीक है, तो ये ट्रांसफर आरएनए क्या करता है, अब आगे बढ़े हम लोग, नेक्स्ट स्टेप देखें कैसा होता है काम। अब आप मेरी बात को ध्यान से समझना।
इस साइटोप्लाज्म में या सेल के बाहर से बहुत सारे अमाइनो एसिड्स आ रहे हैं, ठीक है। ये हैं क्या अपने अमाइनो एसिड्स, ये क्या है अपने अमाइनो एसिड्स, ठीक है। अब ये अमाइनो एसिड्स जो हैं वो सेल के अंदर आ गए, पर अभी ये अमाइनो एसिड प्रोटीन नहीं बना रहे, प्रोटीन बनाने का काम तो राइबोसोम का है, ठीक है। तो ये राइबोसोम कैसे प्रोटीन बनाएंगे, अब हमें वो बात समझनी है, ठीक है। आ जाओ मेरी बात, क्या बोल रही हूं मैं, now listen to me very carefully, क्या कहते जा रही हूं मैं। अब क्या होगा कि ये जो टीआरएनए होता है, ध्यान से समझो, ये जो टीआरएनए है, मैं थोड़ा सा एक और डायग्राम बड़ा सा ड्रॉ करती हूँ। देखो ये है अपना राइबोसोम, ठीक है, ये है अपना राइबोसोम, ठीक है, और ये हो गया अपना एमआरएनए, ठीक है। अब इस एमआरएनए से, अब समझना बिल्कुल मेरी बात ध्यान से, अब एक टीआरएनए जो है वो क्या करेगा, इस अमाइनो एसिड को पकड़ेगा, ठीक है। एक टीआरएनए, देखना ध्यान से, ये वाला जो टीआरएनए है, ये वाला टीआरएनए आया और एमआरएनए से इस तरीके से बाइंड हुआ, ठीक है। ये टीआरएनए क्या लेके आया है मेरे प्यारे बच्चों, ये टीआरएनए लेके आया है एक अमाइनो एसिड। ये टीआरएनए क्या लेके आया है अभी हमारे पास, एक अमाइनो एसिड लेके आया। कोई दिक्कत परेशानी? ठीक है। अगले स्टेप में क्या होगा, ध्यान से देखो, यहाँ पर एक और अमाइनो एसिड रखा हुआ है, ए डॉट ए मतलब अमाइनो एसिड, ठीक है। अब इस अमाइनो एसिड को क्या करेगा, इस अमाइनो एसिड को दूसरा टीआरएनए लेकर आएगा। देखो टीआरएनए को मैं किससे जोड़ रही हूं, टीआरएनए को मैं एमआरएनए से जोड़ रही हूं। ये जो है ये क्या करेगा, दूसरा अमाइनो एसिड लेकर आएगा। अब ध्यान से समझना, ये वाला जो अमाइनो एसिड है वो इसके ऊपर जुड़ जाएगा, ठीक है, और ये वाला एलिमिनेट हो जाएगा। कैसे, थर्ड स्टेप में देखते हैं हम लोग। हालांकि यहाँ पे इतनी जगह नहीं है, बट let it be. यहाँ पर देखो क्या हुआ, यहाँ पर हुआ ये कि एमआरएनए बना लो पहले, एमआरएनए, ठीक है। अब ये वाला जो टीआरएनए है, ये वाला जो टीआरएनए है, इसने अपना अमाइनो एसिड इसको दे दिया और ये बाहर हो गया। ये देखो ये बाहर हो गया, ठीक है, ये बाहर हो गया। अब इस वाले टीआरएनए के पास ध्यान से देखिए, टीआरएनए को हमेशा जो है एमआरएनए से ही अटैच करना पड़ेगा। इस टीआरएनए के पास कितने अमाइनो एसिड हो गए, दो अमाइनो एसिड हो गए। डन, समझ में आई बात। इसका मतलब ये कि हमारे पास बहुत सारे अमाइनो एसिड पड़े हुए हैं, बहुत सारे अमाइनो एसिड पड़े हुए हैं। इन अमाइनो एसिड को पहले एक टीआरएनए पकड़कर लाता है। टीआरएनए को एमआरएनए से हम क्यों जोड़ रहे हैं, और एमआरएनए क्या होता जा रहा है, पहले ऐसा है फिर आगे बढ़ता जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा, और इधर से प्रोटीन की चेन बनती जाएगी। बिल्कुल अभी ध्यान समझिए, अगला स्टेप में वही बनाऊंगी।
सो, यहाँ पर अभी इतना क्लियर हो गया आपको कि हमारे पास साइटोप्लाज्म में खूब सारे अमाइनो एसिड है। तो टीआरएनए एक अमाइनो एसिड को लेकर आया, tRNA always bind with the mRNA, ठीक है। टीआरएनए के पास कुछ कोडॉन होते हैं जो एमआरएनए के, के साथ बाइंड होने जरूरी हैं, इसके बारे में भी इतना डिटेल से जानने की जरूरत नहीं है। तो अमाइनो एसिड आया, एक जुड़ा, ठीक है, दूसरा अमाइनो एसिड आया, दूसरा टीआरएनए लेकर, तो जो पहले वाले के पास अमाइनो एसिड था वो उसको दे देता है किसको, जो लेकर आ रहा है लेटेस्ट वाला, उसको दे दिया और खुद बाहर हो गया। तो अब आपके पास कितने अमाइनो एसिड हो गए इस वाले टीआरएनए के पास, कितने हो गए, दो हो गए। इस तरीके से ये प्रोसेस कंटिन्यूअसली बढ़ती रहती है, इस तरीके से ये प्रोसेस जो है वो कंटिन्यूअसली बढ़ती रहेगी बेटा। और बढ़ते बढ़ते, ध्यान से समझना मेरी बात को, थोड़ा सा यहाँ पे और पीछे बनाती हूँ, बढ़ते बढ़ते ये प्रोसेस कैसी हो जाएगी, ध्यान से देखो। एमआरएनए बना लो पहले, बिना एमआरएनए के काम नहीं चलेगा। नो, यहाँ पर एमआरएनए यहाँ पर बनाना है। अब देखो एमआरएनए ऐसा हो गया है, ठीक है, और आपके टीआरएनए के पास, आपके टीआरएनए के पास कितनी लंबी प्रोटीन चेन बन गई है, आपके टीआरएनए के पास इतनी लंबी प्रोटीन चेन बन गई है। क्या समझे आप, ठीक है। अब क्या होगा नेक्स्ट स्टेप में, नेक्स्ट स्टेप में ये होगा ये कि प्रोटीन जो है वो साइटोप्लाज्म में रिलीज हो जाएगा। प्रोटीन क्या होगा, साइटोप्लाज्म में रिलीज हो जाएगा। उसके बाद आपका एमआरएनए जो होगा वो बाहर हो जाएगा, एमआरएनए, और आपका जो, अ, राइबोसोमल यूनिट है वो भी क्या हो जाएँगी, डी असेंबल हो जाएँगी। समझ गए आप बात को? फिर से समझे मैं क्या समझा रही हूँ। हमारे पास एक राइबोसोम होता है, राइबोसोम की लार्ज सब यूनिट है ये, बिल्कुल ध्यान से समझें, ये कौन सी सब यूनिट है, लार्ज, ये कौन सी सब यूनिट है, स्मॉल। इन दोनों सब यूनिट के बीच में क्या जुड़ा हुआ है, एमआरएनए, ठीक है। एक्चुअली क्या होता है कि एमआरएनए जो होता है, मैसेंजर आरएनए, वो इन्फॉर्मेशन देता है कि अब यहाँ पर ये वाला अमाइनो एसिड अटैच करो, यहाँ पर ये वाला अमाइनो एसिड अटैच करो। इन्फॉर्मेशन कैसे देता है, क्योंकि आप देख रहे हो कि टीआरएनए हमेशा किससे जुड़ा हुआ है, एमआरएनए से, ठीक है। टीआरएनए किससे जुड़ा हुआ है, एमआरएनए से। तो वो टीआरएनए रीड करता है कि हमें कौन सा अमाइनो एसिड नेक्स्ट जोड़ना है, इसीलिए एमआरएनए की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। हमेशा the tRNA is always attach with the mRNA because mRNA give the signal and message, messenger RNA है ना, कि भैया अब नेक्स्ट ही वाला अमाइनो एसिड आना चाहिए, नेक्स्ट ही वाला अमाइनो एसिड आना चाहिए। We have 20 type of amino acid, तो वो बताता है कि अब ये वाला अमाइनो एसिड लाओ, अब ये वाला अमाइनो एसिड लाओ, अब ये वाला अमाइनो एसिड लाओ। समझ में आई बात? तो अब क्या हुआ, टीआरएनए फलाना अमाइनो एसिड लेकर आया, ठीक है, अब वो लेकर आया, पकड़ा हुआ है। इतने में मैसेंजर आरएनए ने फिर ये मैसेज किया इस टीआरएनए को कि भैया अब अगला अमाइनो एसिड ये आना चाहिए। तो दूसरा टीआरएनए आया, वो दूसरा अमाइनो एसिड लेके आया, तो जो नया वाला टीआरएनए है उसको पुराने वाला टीआरएनए अपना अमाइनो एसिड ट्रांसफर कर देगा। इससे धीरे धीरे क्या होता जाएगा कि एक चेन बिल्डअप होती जाएगी, पुराना वाला नए वाले को देते जाएगा, पुराना वाला नए वाले को देते जाएगा, इस तरीके से एक चेन बढ़ती जाएगी। देखिए अब दो हो गया, इसी तरीके से फिर दो के बाद चार जुड़ते जाएँगे, जुड़ते जाएँगे और एक प्रोटीन की पूरी चेन बन जाएगी, क्योंकि अमाइनो एसिड का पॉलीमर ही प्रोटीन कहलाता है। अब जब पूरा प्रोटीन बन गया, ठीक है, और आप देख रहे हैं कि राइबोसोम से एमआरएनए भी अब बाहर निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है, निकलता जा रहा है।
एक बार जब एमआरएनए एकदम अंत पे आ जाएगा तो इसका मतलब ये कि प्रोटीन सिंथेसाइज हो चुका है। अब एमआरएनए अलग हो जाएगा, प्रोटीन की सब यूनिट्स अलग हो जाएंगी और आपका प्रोटीन भी अलग हो जाएगा। राइबोसोम की सब यूनिट अलग हो गई, आपका एमआरएनए अलग हो गया और आपका प्रोटीन साइटोप्लाज्म में घूमेगा। तो प्रोटीन सिंथेसिस में राइबोसोम में आपने देखा कि हमें किन किन चीजों की जरूरत होती है। हमें ट्रांसफर आरएनए चाहिए जो कि अमाइनो एसिड को लाए और चेन बनाता जाए। ट्रांसफर आरएनए को किससे जुड़ा होना चाहिए? मैसेंजर आरएनए के साथ, क्योंकि मैसेंजर आरएनए ही ट्रांसफर आरएनए को बताता है कि अब नेक्स्ट अमाइनो एसिड ये आना चाहिए। ट्रांसफर आरएनए एक लॉन्ग चेन ऑफ जब प्रोटीन को बना लेता है तो वो प्रोटीन को साइटोप्लाज्म में रिलीज कर देता है और अब आपकी राइबो जो राइबोसोम की लार्ज और सब, स्मॉल सब यूनिट है वो दोनों अलग-अलग हो जाती हैं। एमआरएनए आपका साइटोप्लाज्म में अलग हो जाता है, आपका राइबोसोमल यूनिट अलग हो जाती है और प्रोटीन साइटोप्लाज्म में घूमने लगता है। So this is the mechanism of the protein synthesis. ये क्या है, किसका मैकेनिज्म है? ये प्रोटीन सिंथेसिस का मैकेनिज्म है। इसमें बहुत सारी चीजें मैंने आपको नहीं बताई है, मैंने सिर्फ आपको बताया कि राइबोसोम किस तरीके से प्रोटीन को सिंथेसाइज करता है। ठीक है, अभी आपको ना ट्रांसफर आरएनए के बारे में बहुत ज्यादा जानने की जरूरत है, ना एमआरएनए के बारे में बहुत ज्यादा जानने की जरूरत है। सिर्फ आपने ये याद रखना है कि डीएनए से बनाते हैं हम लोग एमआरएनए, एमआरएनए राइबोसोम में जाकर जुड़ जाता है और इस एमआरएनए के माध्यम से एक प्रोटीन के चेन का फॉर्मेशन होता है थ्रू द टीआरएनए। ठीक है, प्रोटीन तो कुल मिला के अगर एमआरएनए कभी राइबोसोम में आता ही नहीं तो प्रोटीन कौन बनाता? तो एमआरएनए का राइबोसोम में जुड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है और राइबोसोम ही एमआरएनए के माध्यम से प्रोटीन का चेन बनाता है, बिकॉज एमआरएनए ऑलवेज टेल्स कि अभी अगला अगला ये लाओ, अगला ये लाओ, अगला ये लाओ। ठीक है, आई बात समझ में? मैसेज देता है कि भैया अगला वाला ये लाना, अगला वाला ये लाना, अगला वाला ये लाना। इस तरीके से अब ये जो प्रोटीन हम लोगों ने बनाए इसको तुम कहीं भी दे सकते हो, या तो तुम सेल के अंदर रहने दो या तो सेल के बाहर भेज दो, ये टोटली आपका चॉइस होता है। तो इस तरीके से हम एक प्रोटीन को सिंथेसाइज करते हैं मेरे लल्ला। तो ये डायग्राम आपको क्लियर हो गया। अगर कोई कंफ्यूजन होगा तो प्लीज मुझे बताना। हमेशा याद रखो न्यूक्लियोलस इज द साइट जहां पर हम राइबोसोम बनाते हैं। देन राइबोसोम क्या बनाता है? प्रोटीन। किसके हेल्प से? एमआरएनए और टीआरएनए के हेल्प से। डन। कितना यूनिट है राइबोसोम में? दो, लार्ज और सब। प्रोकैरियोटिक के पास कौन सा राइबोसोम है? सेवेंटी एस। ठीक है, यूकैरियोटिक के पास कौन सा राइबोसोम है? Eighty S. एस का मतलब क्या होता है? सेडिमेंटेशन कोएफिशिएंट। इसको और क्या कहते हैं हम? स्वेडबर्ग यूनिट। ठीक है, तो इतनी चीजें। अच्छा, एक ही प्रकार का आरएनए हो सकता है क्या दोनों यूनिट्स में? No, there are different types of five S RNA, five point eight S RNA, twenty three S RNA, sixteen S RNA. तो we have different types of RNA present into the different types of ribosomes. ठीक है, आई बात समझ में? क्योंकि आपको पता है कि ribosome is made up of ribosomal RNA and protein. इतने क्वेश्चन आपको फ्रेम होंगे, इस प्रोसेस के बारे में आपको 12th में भी डिटेल में पढ़ना है। तो ये मैंने आपको फंक्शन बताया।
नाउ अगर मैं आगे बढ़ूं, उसका स्क्रीनशॉट आपने ले लिया होगा। नाउ अगर मैं आगे बढ़ूं तो फंक्शंस ऑफ राइबोसोम में देखिए यही चीज यहाँ पर एक एनिमेशन के दौरान बता रहा है। ये एमआरएनए बिल्कुल ध्यान से देखना, आंखें गाड़ लो इधर से, ठीक है, देखो नहीं तो फिर हो जाएगी गड़बड़ और फिर समझ में नहीं आएगा और फिर तुम मुझे बोलना मैडम नहीं आया मुझे, पर कोई बात नहीं। ये एक मैसेंजर आरएनए है, ठीक है, अभी मैं कोड वोड कुछ नहीं बता रही हूँ, मैसेंजर आरएनए है, देखो ध्यान से देखते जाओ, मैसेंजर आरएनए है ये, डन। मैसेंजर आरएनए के पास बिल्कुल स्टार्ट से शुरू करते हैं, मैसेंजर आरएनए है, अभी राइबोसोमल यूनिट अलग अलग है, अब दोनों जुड़ गई। अब एक एक करके टीआरएनए अमाइनो एसिड लाता जा रहा है, पुराना वाला नए वाले को देता जा रहा है और पुराना वाला निकलता जा रहा है, ठीक है। देखो लाया, जोड़ दिया पुराने वाले ने, ठीक है, तो नया वाला लाता, पुराना वाला उसको देता जाता है, ठीक है। देख लो अभी देखो राइबोसोमल यूनिट पास आई, टीआरएनए अमाइनो एसिड लाया, उसने चेन में जोड़ा, ठीक है। अब एक और आएगा, कहाँ गया, अभी स्टॉप कोडॉन आ गया, फिर से देखते हैं अपन, क्या छोटा है ना, लाया, इसने इस पे जोड़ा, चेन बाहर निकलती जा रही है, ठीक है। उसके बाद आखिरी में, आखिरी में आ गए हम लोग और प्रोटीन अलग हो गया, एमआरएनए अलग हो गया और राइबोसोमल यूनिट अलग हो गई। तो ऊपर से आप प्रोटीन को अलग करते जा रहे हैं। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले क्या बोला था कि हमेशा tRNA is always attach with the code of mRNA, ठीक है। हमेशा टीआरएनए के जो कोड होते हैं वो एमआरएनए के कोड से जुड़े होते हैं, मतलब एमआरएनए का वो कोड यूएए होता है एक चीज, ठीक है। अब ये मैं आपको बहुत डिटेल से नहीं जाऊंगी। तो जब टीआरएनए you mRNA के यूएए कोड के साथ बाइंड कर लेता है, यहां पर जैसे एमआरएनए खिसकता जा रहा है आगे की ओर, आगे की ओर, जब एक ऐसा सीक्वेंस आ जाए कि यूएए है तो इसका मतलब ये कि ट्रांसफर आरएनए को ये समझ में आ गया है कि अब आपको टर्मिनेट करना है प्रोटीन सिंथेसिस। तो ये देखो यूएए यहाँ पे स्टॉप कोडॉन लिखा हुआ है, ये आरएनए आगे बढ़ता जा रहा है, एमआरएनए बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, आखिरी में जब टीआरएनए यूएए से बाइंड कर लेगा, ध्यान से देखो, जैसे ही यूएए से बाइंड किया टीआरएनए ने, इसका मतलब ये समझ में आ गया है कि अब हमें प्रोटीन के सिंथेसिस को टर्मिनेट करना है। मतलब इस एमआरएनए के पास we have different types of codes जो ये बताते हैं कि अब ये वाला प्रोटीन लाओ, अब ये वाला, अ, अमाइनो एसिड लाओ, ये वाला अमाइनो एसिड लाओ। हर तीन तीन के ग्रुप्स होते हैं कोड्स में जो इस एक स्पेसिफिक अमाइनो एसिड को कोड करते हैं। ये हम बहुत डिटेल में जा रहे हैं, लेट it be. तो इस अमाइनो एसिड के पास आपको बहुत सारे, अ, वो दिख रहे हैं, अल्फाबेट्स दिख रहे हैं, ए सी यू जी। तो ये कोड हमको ये बताते हैं, जैसे टीआरएनए इस कोड से बाइंड होगा वो समझ जाएगा कि ये अमाइनो एसिड आना है, जैसे ही अगले कोड से बाइंड होगा ये समझ जाएगा कि ये वाला अमाइनो एसिड आना है। पर जैसे ही वो टर्मिनेशन कोड से बाइंड होगा उसको समझ में आ जाएगा कि प्रोटीन सिंथेसिस को टर्मिनेट करना है। मतलब मैसेंजर आरएनए के पास ये इंफॉर्मेशन होती है कि हम कौन कौन से अमाइनो एसिड जुड़ने हैं। ट्रांसफर आरएनए का काम तो सिर्फ इतना है कि अमाइनो एसिड लाकर जोड़ो, पर messenger RNA will provide the information through the codes कि अब ये वाला लाओ, ये वाला लाओ, ये वाला लाओ। पर एक समय तक ही प्रोटीन सिंथेसिस चलेगा। तो जब एमआरएनए को ये पता चल जाता है कि भैया प्रोटीन बन चुका है तो वो स्टॉप कोडॉन को बाइंड कर देता है टीआरएनए से, टीआरएनए अमाइनो एसिड लाना बंद कर देता है और प्रोटीन अलग हो जाता है, बाकी सभी यूनिट डिटैच हो जाती हैं। तो इस तरीके से हम प्रोटीन की सिंथेसिस करते हैं।
ये एक टिपिकल प्रोसेस है, मैं मानती हूँ। तो मैंने आपको कुछ बेसिक्स बता दिए हैं, जो चीजें आपको क्वेश्चन आनी है नीट में वो भी मैंने आपको समझा दिया। Now functions of ribosome, it is the site of protein synthesis. Protein हमेशा सेल के इनसाइड बनता है, ये हमें पता है। आपको भी मैंने ये सिखाया कि राइबोसोम फ्री राइबोसोम होते हैं, बाउंड राइबोसोम होते हैं। बाउंड राइबोसोम जो होते हैं वो कहाँ पर होते हैं? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास होते हैं। फ्री राइबोसोम कहाँ होते हैं? साइटोप्लाज्म के पास होते हैं। बाउंड राइबोसोम जो बनाते हैं वो प्रोटीन्स हमेशा सेल के बाहर के यूज के लिए होते हैं, शरीर के लिए, पर फ्री राइबोसोम जो प्रोटीन बनाते हैं वो सेल के अंदर ही यूज किए जाते हैं। The attached ribosome synthesis, synthesize, ठीक है, synthesize the protein for transport, okay, और जो फ्री रहते हैं वो सेल के लिए। Thus these organelle are also known as protein factories. Ribosomes को हम प्रोटीन फैक्ट्रीज भी कहते हैं, ठीक है बच्चों, इसमें कोई परेशानी ना। एक चीज अब आप मेरी बात ध्यान से सुनना, इनमें से सवाल क्या आएगा। 11th क्लास की बात करते हैं हम लोग, 12th में तो पूरा डिटेल से पढ़ना है। Cell organelle which is known as protein factory of cell, ribosome. The part where the ribosome get formed, nucleolus. Ribosome जो है वो कितने प्रकार के होते हैं? Seventy S, eighty S, prokaryotic ribosome, eukaryotic ribosome के बारे में पूछ सकता है, प्रोकैरियोटिक में कौन सा, यूकैरियोटिक में कौन सा, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बताई about the ribosome and the protein synthesis, ठीक है। So this is it, I hope you learn and enjoy the video. Ribosome में इतना ही आपको पढ़ना था, इवन मैंने आपको जो नहीं भी पढ़ना था वो भी मैंने बहुत कुछ आपको सिखा दिया। आप 12th में जाने से पहले ही 11th के बेसिक्स आपके क्लियर हो चुके होंगे। अगर इसमें कोई कंफ्यूजन हो ना, मेनली मुझे लग रहा है कि इसमें थोड़ा आपको कंफ्यूजन हो सकता है, वैसे नहीं होगा। लेक्चर को बार बार पॉज एंड, uh, जो है तो रिज्यूम कर करके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। अगर ना समझ में आए तो फिर तो मैं ही हूँ, और जेन्युइन डाउट पूछना तो मैं आपको डेफिनेटली रिवर्ट बैक करूंगी। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। आई होप आपको ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। इन द नेक्स्ट क्लास हम पूरी ncert के बारे में बात करेंगे, from the chloroplast to the ribosome. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए। Thank you.